छत्तीसगढ़ का ईसाई समुदाय जगह जगह तरह तरह की हिंसा झेल रहा है। कहीं आदिवासी इलाकों में उसके चर्चों को आग लगाई जा रही है, कहीं लोगों को उजाड़ा जा रहा है और राजधानी से लगे हुए इलाके में भी एक प्रार्थना सभा पर अभी हमला हुआ। पुलिस तक मामला जा रहा है, लेकिन पुलिस कोई कार्रवाई करते दिख नहीं रही है। पुलिस ने तो बस्तर में ईसाइयों के खिलाफ प्रदर्शन करने वाले आदिवासी या गैर आदिवासी ताकतों के हमले झेले हैं। बड़े बड़े अफसर उसमें जख्मी हुए हैं। ऐसे कई तरह की घटनाएँ सामने आ रही हैं और लगातार ये घटनाएँ बढ़ती चल रही हैं। पिछले सालों में ये घटनाएँ बहुत बड़ी संख्या में सामने आई हैं। हिंसा बहुत बढ़ी है जो पहले नहीं थी। हिंसा के साथ साथ एक दूसरी चीज ये है कि बस्तर जैसे इलाके में जो आदिवासी ईसाई बन रहे हैं, उनका जिस तरह का सामाजिक बहिष्कार चल रहा है, ये मैं सारी खबरों की जुबान बोल रहा हूँ। ऐसी बहुत सारी बातों को लेकर हमारी कोशिश है कि हम ईसाई समुदाय के किसी एक प्रतिनिधि से बात करें, उनके पक्ष को समझने की कोशिश करें, क्योंकि हमलावरों का तो कोई प्रतिनिधि है नहीं और सरकार कुछ बोल नहीं रही है इस मौके पर, नेता कुछ बोल नहीं रहे हैं, सत्तारूढ़ नेता मेरा मतलब है। तो ऐसे में हम ईसाई समुदाय के किसी प्रतिनिधि से बात करके उस समुदाय के जख्मों को देखना चाहते हैं। हमारे पास लगाने को जुबानी हमदर्दी के अलावा और कोई ताकत नहीं है, लेकिन हम कम से कम इंसाफ के साथ खड़े हैं, ऐसा भी हम बतलाना चाहते हैं। देखते हैं, आज हम एक बातचीत करने वाले हैं, उस बातचीत से आपको क्या साफ होगा आप खुद नतीजा निकालिएगा। नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार से सुनील कुमार। अपने दर्शकों और पाठकों के बीच में मैं छत्तीसगढ़ के आज एक बड़े जलते सुलगते मुद्दे को लेकर एक बातचीत के लिए मौजूद हूँ। हमने यहाँ आमंत्रित किया है अरूण पन्नालाल जी को।
नमस्कार।
अरूण पन्नालाल जी छत्तीसगढ़ क्रिश्चियन फोरम के अध्यक्ष हैं। इसमें ईसाई समुदाय के अलग-अलग सभी तबके इसमें शामिल हैं। इसमें प्रोटेस्टेंट शामिल हैं, कैथोलिक शामिल हैं और दूसरी ब्रांचेस जो हैं ईसाई समुदाय की वो भी इसमें शामिल हैं। अरुण जी, आपका स्वागत है इस बातचीत में।
बहुत धन्यवाद सर। जी।
और एक तकलीफ़ की नौबत में हम लोग बात कर रहे हैं, लेकिन मैं समझना चाहता हूं आपसे कि आज छत्तीसगढ़ में जगह-जगह ईसाइयों के साथ जो संघर्ष की जो नौबत आ रही है, जो ऐसा ऐसा भी लगता है कि ईसाई सभाओं पर, परिवारों पर, चर्च पर हमले हो रहे हैं, ये क्या नौबत है ये?
जी। ये नौबत आज की नहीं है और थोड़ा सा मैं आपको पीछे ले जाता हूँ। सी सन 1950 से ईसाई के समाज के अगेंस्ट एक नैरेटिव बिल्ड किया गया है और इसके बड़े अल्टीरियर मोटिव्स हैं, मतलब बड़े भयानक परिणाम के साथ ये मुहिम चालू की गई है। किसी पार्टी और दल और बीच में आपने बोला कि ये इसमें अब ईसाई वो आदिवासी भी कूद रहे हैं, ये ऐसा बिल्कुल कतई नहीं है।
जी।
1950 में एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर आया, अध्यादेश आया, जो कि टोटली इलीगल था। प्रेसिडेंट को कोई अथॉरिटी नहीं है उसको विधानसभा, उसको पार्लियामेंट से पास करना, पास हुआ नहीं और हमारा आरक्षण उसमें रोक दिया गया।
हम्म।
सन उन्नीस सौ बासठ में जाते हैं तो उन्नीस सौ बासठ में हमारा एफ सी आर ए रोका गया। उसके बाद हमारे जितने इंस्टीट्यूशंस थे वो सब एक कोने से पूरा स्टार्व कर दिया, सुखा दिया बगैर पैसे के, वो बंद होते गए।
जी।
उसके बाद, उसके पहले से अभी देखें तो 1964 में धर्मांतरण के विधेयक आना शुरू हो गए, धर्मांतरण के विरुद्ध। तो ये कोई एक पार्टी का ये एक विचारधारा नहीं है, बड़ी सोची समझी रणनीति चाल है जो 1950 से चली आ रही है और उसका खामियाजा हम समय समय से बताते आ रहे हैं, बोलते आ रहे हैं, बुद्धिजीवियों में चर्चा करते आ रहे हैं, पर हम लोग इतने कॉम्प्लेसेंट थे, इतने शांतिपूर्ण थे कि हमने कभी इस पर ध्यान दिया ही नहीं। और आज हम उसका फल भुगत रहे हैं, देख रहे हैं कि आग इतनी भड़क चुकी है। तो इसका एक, एक पहलू तो राजनीतिक है ही है, इसमें राजनीतिक फायदा उठाना चाहते हैं और उसके लिए इसमें यह ध्रुवीकरण होता है, ये तथ्य है, ये सब जानते हैं। और दूसरा इसका पक्ष ये है कि इसमें जो है हमदर्दी गैदर करना चाहते हैं बाय क्रिएटिंग हेट्रेड, नफरत बढ़ा करके, सुलगा करके हमदर्दी बटोरने का खेल कर रहे हैं। ये सबसे ज़्यादा हमारे लिए दुखदाई है। और जैसे मैंने अभी बोला, अब मैं आता हूं इसके बाद की अगर हम बात करें 72, 75 से 80 तक आते हैं, तो ये जो हमले जो हमारे हुए हैं ये मुखर उसके बाद से होना शुरू हुए हैं। खुल के लोगों ने, मतलब इसमें मैं हर पार्टी को दोष देता हूं, कोई एक पार्टी को नहीं देता हूं, जिसमें कि ये, ये हमले खुल के सामने आते गए हैं। अगर आप चले जाते हैं इसमें 1998 में आ जाते हैं तो ग्राहम स्टेन्स को जलाया गया जिंदा बच्चों को, उसके बाद असम में देखिए, और उसके बाद नेली है, पचासों मैसाकार्स हैं। तो ये मैसाकार की स्थिति धीरे धीरे डेवलप हो गई है कि आज नहीं बनी है ये, ये आज हो जाके बस्तर में हो गया है ऐसा कतई नहीं है। अब मैं बस्तर पे थोड़ी सी ठीक से बात करना चाहता हूँ, बहुत संक्षिप्त में बोलूंगा और कम समय लूंगा। वो एक आदिवासी बाहुल्य एरिया है, वहां पे हमारे जो चर्च है या ईसाई धर्म है वो 1950 नहीं बल्कि 1925 और 1928 से बने हुए हैं और सब आदिवासी वहां बड़े शांति से रहते हैं, प्रेम से रहते हैं। आज तक उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। और अभी जो आप समस्या देख रहे हैं, ये आदिवासी समाज के साथ कोई समस्या है ही नहीं। This is not a problem of, ये तो उनको जाके उस्काया भड़काया गया है। उनको उस्काया भड़काने के पीछे भी एक चाल है। वहां पे अभी आपने डीलिस्टिंग की भी सुना होगा, डीलिस्टिंग का ये हवा उठाया जा रहा है, बस्तर में भी ये सब बातें हो रही हैं। इसके पीछे बहुत सीधी सिंपल चाल है। देखिए वहां पे क्या है कि जब तक आदिवासी आदिवासी रहेगा, संवैधानिक संरक्षण उसको प्राप्त होता रहेगा। तो आज खेल ये हो रहा है कि आदिवासी को या तो हिंदू घोषित किया जाए, जिस दिन वो हिंदू घोषित हो जाएगा उस दिन उसके आदि आदिवासी की पहचान और उसका जो संरक्षण शेड्यूल फाइव शेड्यूल सिक्स में है और 244 और 243 में है, वो सब ऑटोमेटिकली समाप्त हो जाते हैं। तो ये असली खेल है। वो खेल इसलिए है क्योंकि वहां का धन और वहां का जो स्रोत है, जो जमीन के ऊपर है वो जंगल है हजारों करोड़ों में, और जमीन के नीचे जो धन है वो भी लाखों करोड़ों में है। इसको हथियाने कब्जा करने के लिए एक वर्ग काम करता है, दूसरा वर्ग इसका राजनीतिक ध्रुवीकरण करने के लिए काम करता है, और ये सब मिले जुले हैं। कोई एकदम वो अलग काम कर रहा है, ये अलग काम नहीं कर रहा, आम सहमति बना करके ये सारे काम हो रहे हैं। तो ना आदिवासी समाज को वहां तकलीफ है, ना किसी को तकलीफ है। और ये जो है जितनी भी हिंसा आप आज देख रहे हैं, पूरे छत्तीसगढ़ प्रदेश तो आज आया है, पर हम हिंदुस्तान में जितनी भी हिंसा देख रहे हैं ये अपने आप नहीं हो रही है, ये प्रायोजित है और इसमें बहुत बड़ा धन बल लग रहा है। धन बल लगने के कारण ही आज इतने उग्र हो रहे हैं लोग। अब मैं बड़ा पॉइंटेड क्वेश्चन अपना बस्तर का कर रहा हूं। बस्तर में मैं बहुत सक्रिय हूं, हमारे वहां करीब 21 इकाइयां हैं और एक बार में आठ आठ दस दस हज़ार लोग बाहर आते हैं। वो तो जो मैं वहां का मेरा जो पॉइंटेड क्वेश्चन ये है कि वहां जो आदिवासी बाहुल्य में काम करते हैं, बाकी आदिवासी को समस्या है ही नहीं। जब आदिवासी को समस्या नहीं है तो अब समस्या किसको है वहां पे? तो ये जो समस्या है ये प्रायोजित की गई है। और वहां पे जो जैसे मैंने आपको पहले आरोप लगाया, और ये मेरा मानना है, दिस इज माय एलिगेशन, और ये है कि वहां के आदिवासी बाहुल्य को हिंदू घोषित करके वो बाकी सब का काम होना चाहता है, उसमें वोट का भी फायदा है और उसका भी फायदा है। तो उसको घोषित करने के लिए आज वहां उनकी देवगुड़ी है, देवगुड़ी को मंदिर का रूप दे दिया गया है। वहां पे मंत्र, मैं खुद गोंड हूँ, मैं आया मैं आदिवासी और मैं चार जनरेशन से मैं कन्वर्ट हो गया हूँ, कॉन्वेंट में पढ़ा हूँ, तो मैं दोनों दर्द समझता हूँ। ऐसा कुछ नहीं है कि मैं पेंड्रा का रहने वाला है, गोंडवाना से मैं आता हूँ। तो मेरा ये जो सबसे पहला आरोप है जो जो लगा रहा हूँ, ये जो जो आदिवासी को भड़काया जाता है। मैंने देवगुड़ी की बात करी, देवगुड़ी में जो, जो है उसको मंदिर नुमा शेप दे रहे हैं। उसके बाद हम लोग एक छंद कह सकते हैं या फिर उसको क्या कहते हैं, ये अपना
दोहा या
हाँ दो, दोहा भी नहीं सर, वो जो मंत्र पढ़ते, एक मंत्र के माफिक को हम लोग, बहुत पुरानी हमारी परंपरा है, पढ़ा पढ़ा जाता है जब भी कोई सामाजिक कार्य होता है। जब सामाजिक कार्य होता है तो उसमें वो जो मंत्र पढ़ते हैं, मंत्र is not exact word, पर चलिए अभी काम चला लेते हैं उससे, तो उसको जो मंत्र पढ़ा जाता है उसमें सिर्फ हमारे पूर्वजों को याद किया जाता है, ये इसका बाबा, उसका बाबा, इसका दादा, ऐसा करके उनको मान सम्मान देते हैं, उसको हम बूढ़ा देव कहते आए हैं। और उसको करके सम्मान देके उसके बाद फिर जो आज हाजिर है उसको हम शुरू करते हैं आज के कार्यक्रम को। अब वो परंपरा बदल गई है, उस उनके जो उच्चारण जो होते हैं मंत्र, उनसे ब्रह्म विष्णु महेश आ रहा है, हमारे पूर्वज के नाम सब मिट गए हैं उसमें से। ठीक है
मैं अरुण जी यहाँ पे थोड़ा सा दखल देना चाहूँगा।
जी।
आप कह रहे हैं कि उनके हिंदूकरण की एक किस्म से कोशिश चल रही है वहाँ पर, कोशिश या साजिश जिस नज़रिए से भी देखें।
हाँ हाँ जी जी हाँ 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 जी हाँ।
मैं दूसरा देख रहा हूँ कि वहाँ पर ईसाई संगठन जो है उनको ईसाई बनाने की कोशिश भी कर रहे हैं।
जी आता हूँ सर उसके ऊपर।
अगर हम बहस के लिए मान लें कि आदिवासियों का इन संगठित धर्मों से कोई बुनियादी लेना देना नहीं है, वो मूलतः आदिवासी हैं, वो ईसाई बनते हैं तो भी पहली बार कोई धर्म अख्तियार करते हैं आधुनिक धर्म, हिंदू बनते हैं तो भी पहली बार कोई आधुनिक धर्म अपनाते हैं वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसी नौबत में अगर ईसाई संगठन वहाँ पे उनको ईसाई बनाने की कोशिश कर रहे हैं
हम्म।
तो हिंदू संगठन जो है उनके हिंदूकरण की कोशिश कर रहे हैं।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल उस, और जो आप कह रहे हैं मैं उससे पूरा सहमत हूँ और उसमें कोई आपत्ति भी नहीं है, पर कुछ तथ्यों के साथ मैं बात करता हूं सर।
हाँ।
1950 में ईसाई की आबादी तीन प्रतिशत तीन प्रतिशत थी पूरे हिंदुस्तान में।
हम्म।
आज हमारी आबादी जो है 2.61 परसेंट हो गई है। तो हमारा जो समुदाय है घटता समुदाय है, ये बढ़ता समुदाय नहीं है। धर्मांतरण धर्मांतरण का हवा लगाते हैं, ये इसको तो नकारता ही हूं, पर आपकी बात में एक तथ्य भी है, एक बहुत बड़ा तथ्य आप बोल रहे हैं कि इसमें डेमोग्राफिक चेंज आ रहा है, इसको मैं बिल्कुल नकारता नहीं हूं, और वो डेमोग्राफिक चेंज का एक कारण है, वो बहुत संक्षिप्त में मैं बताना चाहता हूं, बाद में और उसको बड़े डिटेल में चला जाऊंगा।
हाँ। जी।
देखिए, मैं गोंड समाज से आता हूं, हमारे यहाँ जब बच्चा पैदा होता था तो उसके मुंह में दारू डालते थे कि नहीं डालते थे, आज जनता बता दे मुझको।
हम्म।
उसका ये दो बूंद शराब उसके मुंह में डाली जाती थी तो वो क्या होगा, बढ़ के शराबी ही बनेगा ना। और आज क्या हो रहा है हमारे समाज में, जो आदिवासी, मैं ईसाई हूं, मेरा आदिवासी स्टेटस नहीं बदला है, मैं आदिवासी ही रहूंगा, मरूंगा भी आदिवासी, पैदा भी हुआ हूं आदिवासी, मेरा डीएनए कोई नहीं बदल सकता है, मैंने अपनी विचारधारा बदली है। तो जो हमारा वो जैसे अब दारू पिलाया रहा है, ऐसे कई मैं अपभ्रंश बता दूंगा उसमें। आज की बात के लिए अब इतनी सी बात रखता हूँ, बच्चा पैदा होता था उसको आपने दारू पिला दी, वो आके दरुआ बन गया बड़ा हो करके।
हम्म।
ईसाई लोग वहां पे आए, ईसाई लोग ने पहला हराम है हमारे लिए शराब पीना, ये हमको बदनाम करने के लिए वो बर्थडे पार्टी और ये पार्टी में दारू वारू दिखाते हैं, ये कोई हमारा कल्चर नहीं है। यहां तक कि चर्च से निकाल देते हैं जो दारू पीता है तो। अब ये ईसाई समाज के तारतम्य में देखिए आप इसको, you see it in the reference of the जो ट्राइबल उसमें। अब जहाँ एक ट्राइबल ने दारू पीना छोड़ दिया तो वो क्या करेगा? तरक्की ही करेगा ना, उसको आगे बढ़ेगा ही ना, बीबी को मारना बंद करेगा, बच्चों की फिक्र करेगा, जो पैसा लाएगा उससे घर बनाएगा। ये जो तरक्की दिखती है इससे लोग अट्रैक्ट होते हैं और वो आते हैं, वो धर्म नहीं बदलते हैं, आदिवासी के आदिवासी ही हैं। धर्म बदलने से उनके आरक्षण ये वो सब इलीगली रोके जाते हैं, खैर अलग बात है, पर रुकते हैं। तो ना वो डिक्लेयर करते हैं। हमारे यहाँ किसी को ईसाई बनना है तो लीगली उसको बपतिस्मा लेना पड़ता, कोई बपतिस्मा नहीं लेता, कोई कलेक्टर को नहीं देता, पर वो चर्च तो जाते हैं, चर्च में जाके प्रार्थना भी करते हैं, अपने धर्म को भी मानते हैं। इस जो डेमोग्राफिक चेंज है इसका नाम धर्मांतरण धर्मांतरण दे करके, और कोशिश ये की जा रही है कि हम मार पीट के खून बहा के।
आपका कहना यह है कि वो अगर चर्च जा रहे हैं, वो अगर ईसा मसीह की प्रार्थना कर रहे हैं, तो इससे वो ईसाई नहीं हो गए हैं,
जी। जी। बिल्कुल नहीं होते हैं सर, सुप्रीम कोर्ट का भी ऑर्डर है उसमें।
वो ईसाई नहीं है, वो वो धर्मांतरित नहीं है या दूसरे धर्म को भी नहीं अपनाया है उन्होंने, वो केवल एक प्रार्थना पद्धति को, उपासना पद्धति को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन अपनी पद्धति को भी फॉलो कर रहे हैं, वो आदिवासी रीति रिवाज छोड़ते नहीं हैं।
बिल्कुल नहीं है, नहीं है, नहीं अपनाया। फॉल हाँ। हाँ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। हाँ।
तो आपका ये कहना है कि वो जनगणना में ईसाई नहीं गिनाते।
नहीं गिनाते।
आप ये कह रहे हैं कि बस्तर में जिन आदिवासियों को ईसाई बन रहे हैं, ऐसा कहकर जो एक तनाव चल रहा है, वो आदिवा वो ईसाई नहीं बने हैं,
जी। नहीं बने हैं, बिल्कुल यही मैं क्लेम कर रहा हूँ ऑथेंटिकली।
ऐसा?
जी हाँ।
तो आप जो कह रहे हैं कि आदिवासियों का अनुपात जो देश की आबादी में गिरा है, वो इस वजह से भी गिरा है कि ये बढ़े नहीं हैं।
हम्म।
अगर ये बढ़े रहते, अगर ये ईसाई हो गए रहते, ये
हम्म। तो और उसमें आ जाता,
तो ये ये बढ़ जाती, आबादी में अनुपात बढ़ जाता।
जनगणना में आ जाता। जी हाँ।
तो ये आपका कहना यह है कि वो ईसाई उपासना पद्धति को अपनाने के बावजूद वो पूरी तरह से आदिवासी बने हुए हैं, गैर ईसाई हैं वो।
गैर ईसाई हैं, ये मैं क्लेम कर रहा हूँ और मैं कई जगह वहाँ पे काम कर रहा हूँ। अभी मैं आपको छोटी सी एक घटना बिल्कुल अभी फ्रेश का तारीख को दस तारीख को वहाँ पे हेट स्पीच हुई जगदलपुर में, बहुत उसके प्रचारित हुई, और ग्यारह तारीख को हम पत्थरों से मार मार के उसको मार डाला लड़के को, फेंक फेंक के।
हम्म हम्म।
उसका इतना ही था कि उसको कि एक बीमारी थी, वो उस फेथ क्योर में चर्च जाके प्रार्थना करता था। That is all and he had to give his life. उसको अपनी जान गंवानी पड़ी।
ये ये क्या घटना थी, जरा सा बतला दीजिए इसको।
ये घटना ऐसी है कि 10 तारीख को जगदलपुर में एक आम सभा हुई जिसमें पुराने महाराज और बहुत बड़े बड़े पदाधिकारी आए, सड़क पे शपथ ग्रहण किया।
हाँ, सड़क पे शपथ ग्रहण हुआ।
शपथ ग्रहण में बोला ईसाई और इनको वो क्या कहता हूँ बहिष्कार करें, वो बहुत सॉफ्ट शब्द में था। उसको फॉलो अप में उन लोगों ने बाद में दो तीन और वीडियोस बनाए, इनको मारो सालों को, ऐसे ऐसे वर्ड्स, इनको हथियार निकालो, डंडे निकालो, और वो सब वीडियो बना करके हमने आईजी को सबमिट कर दिया है।
उसका फलस्वरूप ये हुआ कि दस ग्यारह तारीख को, दस तारीख को यहाँ पे ये हुई है वीडियो, और ग्यारह तारीख को वहां हत्या हो गई सुबह सात बजे।
ये कहाँ पर?
अ, बता दूंगा, मेरी थोड़ी सी मेमोरी गड़बड़ हो रही है।
अच्छा, ठीक है,
ये जिला सुकमा है, सुकमा से 40 किलोमीटर कोंटा के पहले है, गांव का नाम मेरे को याद नहीं आ रहा है।
ठीक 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 है, ठीक है।
हम्म। तो ये घटना वहां पे हुई है, हत्या, और ऐसी चार हत्याएं हो गई हैं। और ऐसी हत्याओं की मैं जब, मतलब पूर्वाभान, पूर्व, पूर्व अनुमान मैं आज नहीं, आज से 10 साल 15 साल पहले से लगातार रहा हूँ। मेरी कहीं भी आप रिकॉर्डिंग लीजिए, राइटिंग्स देख लीजिए, उसमें मैंने बोला Chhattisgarh is standing on the lips of a genocide. ये मेरे वर्ड्स हैं जिसको यूएन ने भी पिकअप किया था, पर उसके आगे कुछ हुआ नहीं। आज हम उसी के बाद बढ़ते बढ़ते उस जगह पहुंच गए हैं जब हमले मुखर हो गए हैं, और वो देर दिन दूर नहीं है जब ये एक नरसंहार में बदलेगा।
ये ये बतलाइए अरूण पन्नालाल जी कि आज तो छत्तीसगढ़ में पिछले साढ़े चार साल से कांग्रेस की सरकार है। इस देश में ऐसा माना जाता है कि कांग्रेस अल्पसंख्यकों की हमदर्द है, मुस्लिम है, ईसाई हैं, इनको थोड़ी कांग्रेस से हमदर्दी की उम्मीद रहती है। तो आप इस सरकार के पास गए कि नहीं गए इन मुद्दों को लेकर?
एक तो बड़ा भारी भ्रम था हमारा, मुसलमानों का भी, ईसाइयों का भी, कि हम लोग ईसाई कांग्रेस पार्टी को अपना संरक्षक मानते चले हैं। सबसे बड़े भक्षक अगर रहे हैं तो आज ये कांग्रेस पार्टी पे मैं खुल के आरोप लगा रहा हूं। और कांग्रेस पार्टी के ही रहते मैं बिल्कुल चार लाइन में पूरी बात गिना देता हूं। जितने हमारे हमले उन्नीस सौ छप्पन में पहला हमला ईसाइयों पे छत्तीसगढ़ में हुआ कांग्रेस के राज में हुआ, डीपी मिश्रा उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे, हमारे आदमी को जला दिया गया। मेरे खुद के मामा उसके डायरेक्टर थे जिसका नाम अभी आज के के रोड है। और पुलिस भी नहीं पहुंची, फायर इंजन वाले आने लग गए उसको बचाने के, तो फायर इंजन वालों को पत्थर मार मार के भगाया गया। उसमें जो मर गया उसके नाम पे के के रोड रखी गई है, कृष्ण कुमार रोड उसके नाम पे रखी गई है। पर जो जिन लोगों ने अतिवादियों ने हमला किया था और जो हमारा संस्था जली थी, गास मेमोरियल सेंटर की मैं बात कर रहा हूं, उसके बाद से जितने भी धर्मांतरण विधेयक आए हैं, जितने कानून बने हैं, वो कांग्रेस के राज्य में आए हैं कि नहीं आए हैं, मुझको आज आम जनता जवाब दे दे।
ये गास मेमोरियल सेंटर वाला,
भाजपा ने तो आज तक ऐसा कोई कानून नहीं लाया है। उसका संशोधन यूपी में किया है, उसमें सजा एक साल की थी उसको बढ़ा के दस साल किया था। तो हम और हम इनको मानते चले कि हमारे हितैषी हैं, हितैषी हैं। मैं आज की बात करता हूं जनाब, अब ये हमारी सरकार को जिसको हमने बढ़ चढ़ के बारह सीट दी है, ईसाई समाज कोई कम नहीं है, हमारा जो प्रभाव क्षेत्र है बहुत बड़ा है। हमने इनको खुद भूपे आदरणीय भूपेश बघेल जी ने खुद कहा था बारह सीट कहाँ से आई मुझको नहीं मालूम है करके, पर हमने कीचड़ों में खेतों में जा करके इस उम्मीद में काम किया था कि सांप्रदायिकता रुकेगी। हमको ये थोड़ा सी भी भनक नहीं थी कि हाँ सांप्रदायिकता को इतनी ज्यादा हवा दी जाएगी। इस ही राज्य में दो हिंदू मुसलमान राइट्स हो चुके हैं।
हमारे ऊपर पचासों हमले हो चुके हैं। मैं गिनाऊं तो 390 हमले हमको पिछले साढ़े चार साल में हो गए हैं। और हम जाएं तो जाएं कहाँ, करें तो करें क्या।
क्यों, एक प्रदेश में अल्पसंख्यक आयोग है, उसमें आप गए कभी?
बल अल्पसंख्यक आयोग में बड़े शर्म और दुख के साथ में बता रहा हूं कि कोई ईसाई सदस्य है ही नहीं जिसके पास हम जाके बात करें। और सरकार को दो बार मौका मिलता है, ये कोई पांच साल में चुन के आती है और पांच साल में चली जाती तो एक मौका नहीं मिलता है सर इसमें, इनको दो मौके मिलते हैं। आते ही साथ इनने एक अल्पसंख्यक आयोग का गठन किया, तीन साल में उसका कार्यकाल समाप्त हुआ। दूसरा आयोग जो गठन किया उसमें भी ईसाई समाज को नहीं रखा गया। हमने जगह मांगी थी अपने मानवता अधिकार में, एक हमको सदस्य दीजिए, आज तक उसका गठन नहीं हुआ। हम जाएंगे किसके पास? पुलिस बोलती है कि हमको ऊपर से आदेश है, अब पुलिस के ऊपर ही पता नहीं कौन है क्या है, हमको तो समझ नहीं आता है।
नहीं तो आप आपका ये तजुर्बा है कि पिछली जो भाजपा की सरकार थी उसमें ईसाइयों पे हमले छत्तीसगढ़ में कम हुए थे?
हाँ, वो तो डॉक्यूमेंटेड है सर। पंद्रह साल रमन सिंह ने राज किया था, अठारह हमले हुए थे और हमले होते रहेंगे sir, that is not the issue कि हमले हुए कि नहीं हुए।
हाँ।
उसके बाद संवैधानिक प्रक्रिया क्या हुई, पुलिस का एडमिनिस्ट्रेशन का काम क्या हुआ, ठीक है लिपापोती उनने कर दी, पर एफआईआर तो हुआ हमारा, वो लोग पकड़े तो गए, उनको आपने बचा के निकाल लिया, वो एक अलग बात है, पर यहाँ तो एफआईआर ही नहीं होता है।
हम्म। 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 ये ये मुझको बतलाइए, आपके कहने का ये मतलब है कि पिछली सरकार जो थी रमन सिंह की, भाजपा की पंद्रह साल की सरकार, उस सरकार में ईसाई समुदाय पे कम हमले हुए आज के मुकाबले, इस सरकार के साढ़े चार साल में हमले ज़्यादा हो रहे हैं।
हम्म जी, बहुत कम, 400 हमले, ये बिल्कुल मैं एक बार नहीं कई बार आरोप लगा चुका हूं, और मैं अकेला नहीं लगाया हूं ये।
तो नहीं, मैं मैं एक मिनट इसको मेरे तरफ से, मेरे तरह से थोड़ा समझने दीजिए मुझको।
जी।
आप जो संख्या गिना रहे हैं इसका मतलब है पंद्रह साल में इतने हमले नहीं हुए थे जितने अभी साढ़े चार साल में हुए हैं, ऐसा कह रहे हैं आप?
हम्म बिल्कुल जी, खुल के आरोप लगा रहा हूं सर,
और ये ये घटनाओं, ये डॉक्यूमेंटेड घटनाएं हैं ये, इनका सब, हाँ वो ठीक है, वो हाँ वो ठीक है।
जो डॉक्यूमेंटेड घटनाएं हैं, फिगर्स में चेंज, 400 की जगह वो 290 आ जाए, कुछ आ जाए, हाँ इस तरह के घटनाएं आंकड़े हैं, जी हाँ, इस तरह के आंकड़े हैं।
तो ये इस तरह की संख्या है, इस तरह के आंकड़े हैं ये।
और मैं यहाँ बड़े अदब के साथ ये बताना चाहता हूँ कि जो बीजेपी सरकार थी, ऐसा नहीं कि वो बड़े पाक साफ और दूध के धुले हुए थे, उनने भी हमको खूब मारा है, पर बहुत होशियार थे।
हम्म। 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 हम्म।
उन लोगों ने हमको सड़कों पे खून नहीं बहाया हमारा, पर हमारी जो मूलभूत सुविधाएं थी उनसे हमको वंचित किया गया है।
हम्म। वो कैसे?
मैं बताता हूं सर, उसमें एक तो हमारे सारे स्कूल्स बंद किए गए, बंद करके उनका वो दूसरा वाला आश्रम कौन सा है उसको चालू किया।
हम्म। हाँ,
हमारे हॉस्टल्स पे इलीगल सब किस्म से रोका गया। हमारे जितने भी इंस्टीट्यूशन जो अच्छे चलते थे उनको एन कैन प्रकरण उनको रोका गया। हर जगह हर छोटे छोटे ऐसे रूल्स गिना नहीं पाता हूँ, इतने हैं कि हमको हर कदम पे हर कदम पे लड़खड़ाने के लिए, रोकने के लिए उन लोगों ने बाधाएं पैदा की, और ऊपर से हमके ऊपर कोई हमले शमले ये नहीं होते थे। तो आम आदमी, आम पब्लिक ये जानती थी कि एवरीथिंग is hunky डोरी, सब बहुत शांत है करके। और ये उनने एक नैरेटिव बिल्ड किया था, एक पिक्चर बिल्ड की थी, में सब शांत है नहीं है करके, और उसको माना भी लोगों ने क्योंकि उनका सिर नहीं फूट रहा था।
कि हमारे राज्य में ईसाई खतरे में नहीं है।
और वो जो उनके पीछे जो चाल हो रही थी उनका सब की, जब यहाँ तक कि इनका वो जो ये क्या कहता हूँ सर उसको, वो कार्ड होता है ना, जिस पर नहीं वोटर नहीं, राशन कार्ड, तेंदुपत्ता कलेक्शन कार्ड, ये सब बाधित किए गए थे ईसाई लोगों के।
वोटर कार्ड, हाँ हाँ हाँ, ईसाई लोगों के,
उतने ही नहीं, ईसाई बस्तियां रहती हैं सर, जो वो रहते हैं ना, गांव रहते हैं, हैमलेट्स, हैमलेट्स रहते हैं, उसमें दस पंद्रह बीस पच्चीस परिवार होते हैं, ईसाई हैं तो वो थोड़े से अलग अपना वो बना लेते हैं।
हाँ, टोले, हाँ हाँ,
जब सरकारी योजनाएं आई तो हमको पानी के पाइप वहां तक नहीं लगाई गई, पानी के बाकी गांव में लगाई गई है
ये बीजेपी गवर्नमेंट के समय हुआ।
बीजेपी। और इस सरकार में ये हुआ कि अभी जब हम पे कोंडा गांव नारायणपुर पे हमले हुए, बयालीस गांव को इफेक्ट हुआ, आज भी वो गटर का पानी पी रहे हैं। अगर हम जाएं और आर्टिकल 38 की बात करूं इनके साथ, वेलफेयर स्टेट है, इनकी जिम्मेदारी है कि देखें कि हर नागरिक को पानी, बेसिक मूलभूत सुविधाएं मिले
नहीं, क्यों गटर का पानी पी रहे हैं
उनको, क्योंकि हैंडपंप से रोक देते हैं, मारपीट के भगा देते हैं, पुलिस सुनती नहीं है, कलेक्टर को बोल बोल के मर गए कि सर शांति स्थापित करिए, हमको पानी का वो मुहैया कराइए।
ये बतलाइए। ये कुछ अरसा पहले जो बस्तर में एक हमला हुआ पुलिस के ऊपर, ये भी हिंदू ईसाई आदिवासी इसी ट्रायंगल का किसी किस्म का संघर्ष था, पुलिस पे भी हमला हुआ, कई लोग घायल हु, कई लोग घायल हुए थे।
सिर फूटा था एसपी का, और एक हजार हमारे ईसाई लोग विस्थापित हुए थे। और इसकी कहानी बहुत सिंपल है, बहुत छोटी है। हमके ऊपर गांव में जाकर के गांव ग्राम सभा होती है, ग्राम सभा ग्राम सभा भी लीगल नहीं होती है, इट इज़ एन इलीगल एक समूह होता है।
हम्म,
वहाँ पे उनके गायता पटेल जो होते हैं और वो दूसरा क्या बोलते हैं जो उनका धर्मगुरु होता है, वो सब आकर के उसमें बैठते हैं और वहाँ पे बोलते हैं कि हम आज से ईसाइयों का बहिष्कार कर रहे हैं।
हाँ,
They are announcing that in that, और रिटर्न अब उसमें वो, वो दे रहे हैं। उसमें बाकी लोगों का क्या इफेक्ट होता है? ईसाई तो घबराएगा, वो भागता है कि भैया, और हो भी रहा है, मतलब उनका पानी रोक देते हैं, राशन रोक देते हैं, उनके खड़ी फसल धान काट काट के ले गए, पूरा हो गया, कहीं कोई सुनवाई नहीं थी, ये सब उन पे होता है। अब यहाँ पे क्या हुआ सर, उतना हमको तंग करते रहे, हमारी लाशों को कब्र से निकाल कर बाहर फेंकते रहे, पुलिस हमको करते रही, ऐसे अंठावन केसेस हो गए वहां पे।
ये क्या था, लाश को कब्र से निकाल के फेंकना?
कहता कि हमारी आदिवासी जमीन अपवित्र हो रही है अगर ईसाई की बॉडी वहां गाड़ी जा रही है तो हमारे देवता नाराज हो जाएंगे। और उसका संज्ञान कलेक्टर ने लिया। आर्टिकल 12 पढ़िए, 13 पढ़िए, 16 पढ़िए, सब में लिखा है कि इसके सब साइंटिफिक टेम्परामेंट एडमिनिस्ट्रेशन को रखना है। उसके बाद वो देवी देवता नाराज हो रहे हैं, इसलिए हमारी लाश वहां पे नहीं गाड़ी जाएगी। यहां तक कि इसने केशकाल के वो एसडीएम ने तो ये किया कि यहां मरा नहीं आदमी और उसने एग्ज्यूम करने का ऑर्डर दे दिया, उसको बॉडी खोदने का ऑर्डर दे दिया और आदमी मरा नहीं है, कब्र खोदी नहीं है। अभी हाई कोर्ट में गए तो हम पे पचास दादागिरी पुलिस कर रही है, इधर आओ ये करो, तुम्हारे पर एफआईआर करेंगे, वो करेंगे, आप शांति भंग करें। और हमारे जिस लड़के का बाप मरा था, जिसके बॉडी को खोद के निकाल के सर सड़क पे फेंका गया था, उस लड़के को एक सौ इक्यावन में जेल में बंद किया है। कहता
एक एक बात मुझको जो समझ में नहीं आ रही है वो ये है कि पूरे हिंदुस्तान में एक राजनीतिक माहौल बनाने की कोशिश होती है कि सोनिया गांधी ईसाई हैं जन्म से, आज मानती है नहीं मानती है मुझको नहीं मालूम, तो कहीं पोप के कहे हुए सोनिया गांधी ईसाइयों पे मेहरबानी करती हैं, कहीं इंडियन चर्च के कहे हुए सोनिया गांधी ईसाइयों का अधिक ख्याल रखती हैं। आप जो बतला रहे हैं वो मुझको लग रहा है कि वो ईसाइयों का किसी तरह से कोई ख्याल नहीं रख रही हैं, ये जनधारणा गलत बनाई गई है।
बिल्कुल गलत बनाई गई है और वो जो ख्याल नहीं रख रही मैं उसका स्वागत करता हूं। वो एक पॉलिटिकल पार्टी, वो क्यों हमारा ख्याल रखेंगे? हमारा ख्याल तो संविधान रखेगा। आप खाली संविधान को लागू करिए, हम तो ये कह रहे हैं। हम बिल्कुल नहीं चाहते कि आज योगी जी खाली हिंदुओं के संरक्षण कर, हम बिल्कुल नहीं चाहते कि सोनिया गांधी हमारे ईसाइयों के लिए करें। क्यों करेंगे? बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हम नॉर्मल सिटीजन्स हैं, हम सब उठते बैठते हैं। मैं किसी धर्म से आऊं, जब एक बार हम वहां पहुंच जाते हैं उस पोस्ट पे तो सब बराबर है हमारे लिए। पर अभी ऐसा माहौल नहीं है
एक चीज़ मुझको बतलाइए, आप कोई राजनीतिक दल बना के कांग्रेस के मुकाबले चुनाव लड़ने का तो नहीं सोच रहे हैं?
सर। इसके पीछे नहीं, चुनाव वुनाव तो बहुत दूर की बात है, हमारी औकात नहीं है, वक्त नहीं है, वो एक अलग बात है। पर एक बात बड़ा स्पष्ट है कि कांग्रेस का मुखौटा उतर चुका है, भाजपा की सच्चाई हम जानते हैं। तो आज ईसाई समाज तो छटपटा रहा है कि अब हम जाएं तो जाएं कहां, करें तो करें क्या।
हम्म
अब उसका पहल क्या होगा क्या नहीं होगा, बाहर से पार्टियां आएंगी और नॉर्थ ईस्ट में भी बहुत तगड़ी ईसाई आदिवासी पार्टियां हैं, साउथ में भी पार्टी हैं, कौन आएगा क्या करेगा, हम क्या करेंगे, हम कहाँ जाएंगे, कुछ नहीं कह सकते।
हम्म
पर
नहीं, आप ऐसी एक चुनावी संभावना देख रहे हैं क्या यहाँ की एक ध्रुवीकरण ईसाइयों के बीच हो, क्योंकि कांग्रेस और भाजपा दोनों से आप निराश दिख रहे हैं?
हाँ हाँ सर, मैं दिख नहीं रहा हूँ, ये ध्रुवीकरण हो चुका है। और हाँ, और मैं ये दावे के साथ कह रहा हूँ, ये खाली अपने यहाँ बस्तर में नहीं, ये अंबिकापुर में जितना सरगुजा क्षेत्र है ना, सात सीट वहाँ आती है, बारह सीट यहाँ आती है, यहाँ ध्रुवीकरण हो चुका है।
ऐसा? हाँ। हाँ। ऐसा।
और इस ध्रुवीकरण का मतलब इन लोग इतने आसानी से ले रहे हैं, इसको मैं कई बार चेताते आया हूँ, आदरणीय मुख्यमंत्री जी से भी मिला हूँ।
हाँ। हाँ।
मैंने कहा आप ये क्या ढकोसला लगा रखे हो सॉफ्ट हिंदुत्व का। मैं और डिटेल्स आपको दूंगा सर, चौंक जाएंगे आप।
हाँ। हाँ।
वो, वो मैंने आप आदरणीय मुख्यमंत्री जी को ये बोला, मैंने आप सेक्युलर प्लेटफॉर्म छोड़ रहे हैं, प्लेटफॉर्म छोड़ करके आप हमको मार करके प्लीज करना की कोशिश कर रहे हैं कि हिंदू तो वोट आएगा। मैंने उस वक्त भी उनको चेताया था, आपको चलिए हमको मार लीजिए, फोड़ लीजिए, सब कर लीजिए, पर हिंदू तो वोट आपके पास नहीं आएगा, वो भाजपा ही को ही जाएगा।
हम्म।
ये मैंने उनको खुल के उस वक्त समझाया था, फिर भी उनने सॉफ्ट हिंदुत्व की पॉलिसी अपनाई।
हम्म।
और सर विथ ड्यू रिस्पेक्ट, अभी जो अधिवेशन जो हुआ था उससे हम बहुत ज़्यादा दुखी हैं। शशि थरूर जी ने उस अधिवेशन में पचासवां अमेंडमेंट लाया था कि कांग्रेस स्पष्ट करे कि अब उनका दृष्टिकोण सेक्युलर है कि नहीं है, कि सॉफ्ट हिंदुत्व को हमें अपनाना है।
हाँ। हाँ। हम्म।
ये बहुत बड़ी तरफ इंगित करता है सर उनका। और शशि थरूर जैसे कद्देवार को बोलना और रेजोल्यूशन लेके आना, प्रस्ताव लेके आना कि इस पर रेजोल्यूशन पास हो, ये बहुत बड़ी बातें हैं जिसको हमारा बड़ा पढ़ा लिखा समाज है, एक एक शब्द को बहुत विश्लेषण करता है, सोचता है, समझता है।
हम्म। हम्म।
हमारे बिशप आर्क बिशप से लेके नीचे तक के, आज हमारे समाज में आपको दसवीं ग्यारहवीं का कोई मिलेगा ही नहीं, जो कोई भी मिलेगा ग्रेजुएट ही मिलेगा, वो बाबा साहब को भी जानता है, कॉन्स्टिट्यूशन को भी जानता है।
हाँ।
So we are very well aware.
hmm. हम्म।
और जो यहाँ पे शशि थरूर जी का वो जो रेजोल्यूशन लेके आए हैं नंबर 85 पे, उसका बहुत विश्लेषण हो रहा है, ऐसा नहीं कि नहीं हो रहा।
हाँ। ऐसा?
और उसकी अंगार जो है सर केरल में भी दिखेगी आपको, असम में दिख चुकी है आपको, यहाँ पे कहता हूँ पंजाब में दिख चुकी है। पूरा समाज आज कांग्रेस से अलग पंजाब का हो गया और यही समय आता जा रहा है। मुस्लिम समाज अलग हुआ, आज क्रिश्चियन समाज अलग हो रहा है। ये अपनी जमीन ढूंढते रह जाएंगे जब तक सेक्युलर प्लेटफॉर्म पे काम नहीं करेंगे।
ये बतलाइए मुझको कि क्रिश्चियन अगर कांग्रेस से अलग होंगे, दूर जाएंगे कांग्रेस से, तो लेसर इविल आप कहाँ छांटेंगे? किसको कहेंगे लेसर इविल? कांग्रेस को कहेंगे कि भाजपा को कहेंगे, किसको कहेंगे?
अब देखिए सर, ये जो आपने सवाल किया है ये बहुत ही जटिल है, इसका कोई सिंपल आंसर्स नहीं है। आज हम भी इस परेशानी से गुजर रहे हैं, हम भी इस तर्क वितर्क में लगे हुए हैं कि अपन चाहें तो करें क्या। Evils are there, we have at least identified those evils. अब पहले तो हम एक को गॉड सोचते थे, एक को ईवल सोचते थे, आज हमको पता चल गया कि दोनों ईवल हैं। अब ये दोनों शैतानों से बचने के लिए क्या होगा क्या नहीं होगा ये वक्त बताएगा, और हम अपने परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं कि वो हम
मैं मैं फिर राजनीतिक पहलू की तरफ आ रहा हूँ, जो बात चल रही है उसकी तरफ, क्योंकि ये बहुत दिलचस्प बात है और पब्लिक इंटरेस्ट की बात है।
जी
ये इंटरेस्ट तो दो तरीके का, लोगों की उत्सुकता का भी और लोगों के हित का भी।
जी जी।
मैं ये जनहित के नज़रिए से इसको समझना चाह रहा हूँ कि ईसाई समुदाय, ईसाई संगठन, ईसाई नेता, इनकी चुनावी संभावनाएं कुछ देख रहे हैं क्या आप?
आपका थोड़ा प्रश्न नहीं समझ पाया, मतलब चुनावी संभावना किस चीज को बोल रहे हैं आप?
कांग्रेस और भाजपा दोनों से आप पर्याप्त दुखी दिख रहे हैं मुझको।
देख रहे हैं, जी हाँ, जी हाँ।
यहाँ पे इन्हीं दोनों पार्टियों के बीच अधिकतर वोट बंटते हैं। बीच में थोड़े से जो वोट रहते हैं उसमें दो दो तीन तीन सीट कुछ दो तीन पार्टियों की कभी कभी आती हैं। क्या आप विधानसभा चुनाव या लोकल बॉडीज के चुनाव इसमें किसी एक संगठन के बैनर तले इन दोनों पार्टियों के मुकाबले खड़े होने, लोगों को खड़ा करवाने, चुनाव लड़ने, ऐसे किसी तरफ सोच रहे हैं?
जी हम तो नहीं सोच रहे हैं, पर ऐसा है कि सब मरता क्या नहीं करता, वक्त आएगा तो बहुत हमें भी दम है। आज हमारे पास 12 लाख वोट हैं यहाँ पे, इसको हमारी एक कमजोरी रही कि हम उनको आइडेंटिफाई नहीं कर चुके हैं, नहीं कर सके, इसलिए हमको एक फुटबॉल बना दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसको बीजेपी भी लात मारती है, कांग्रेस भी आती है और गोल मरता है तो पूरी पब्लिक ताली बजाती है। तो अब हम वो फुटबॉल और नहीं रहेंगे, ये एकदम क्लियर हो गया है।
हम्म।
पहले हमको तो समस्या ही नहीं मालूम थी, आज हमको समस्या मालूम हो गई है।
नहीं, लेकिन ये मैच छः महीने बाद है अरुण जी, तो आप आपके पास इतना लंबा वक्त भी नहीं है कि दस साल आपको सोचना है।
है जी हाँ, नहीं है,
तो छः महीने बाद का जो विधानसभा चुनाव है उसको लेके कुछ सोच रहे हैं क्या आप?
नहीं सोचने का जी हमारी सोच बहुत क्लियर है इसमें और बहुत शांतिपूर्वक है कि आज हम अपने वोटों का ध्रुवीकरण करेंगे, इसलिए करेंगे ताकि हमारी हम आइडेंटिफाई हों।
हाँ। हाँ। हाँ।
एक बहुत दुख की बात आपको बताता हूं सर, जब भी कॉन्सेंसस होते हैं हमारे कॉन्सेंसस में ईसाइयों को ठीक से नहीं लिखा जाता है।
हाँ। हम्म। ये क्यों होता है?
क्यों होता है ये? इसलिए होता है ताकि वो अपने उनके कुछ डेमोग्राफिक गणित है कि हमको कितनी फैसिलिटीज देनी पड़ेंगी, ये नहीं पड़ेंगी करके। और हमने उसका 2008 में जब सेंसस हुए थे, शुरू हुए थे, तब हमने कुजूर साहब के पास लिखित वीडियो रिकॉर्डिंग उसका फिर हमने कंप्लेंट भी करी थी।
हाँ। हम्म।
जब वो फॉर्म भरते थे तो उसमें लिखते थे पहले हिंदू, ईसाई आदमी है, धर्मांतरित है, काट दिया है हिंदू, फिर उसके आगे उसको लिखते थे क्रिश्चियन।
हाँ।
हमने जब आपत्ति उठाई तो उनका स्पष्टीकरण यह आया कि पहले आप हिंदू थे और उसके बाद फिर आप ईसाई बने, इसलिए हमने हिंदू लिखा और उसके बाद ईसाई लिखा।
अच्छा। हाँ। हम्म।
तो बंदर लिखना था, हम तो पहले बंदर थे, पहले लिखते बंदर, फिर लिखते हिंदू, फिर लिखते ईसाई।
जबकि जब मुझको ध्यान पड़ रहा है आज़ादी के बाद का जो की जो पहली जनगणना थी, कम से कम पहली तक का तो याद है मुझको, उसमें आदिवासी का कॉलम अलग था।
जी। जी।
हिंदू ईसाई इन सब से परे आदिवासी का कॉलम अलग था उसमें, वो बाद में खत्म किया गया बाद की जनगणनाओं में।
जी। वो जी।
ये क्यों किया गया था?
ये मतलब आ, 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 सर इतना सिंपल सा सवाल, और आप जैसे बुद्धिजीवी सर, आप मेरे को बताइए, अगर आदिवासी की गणना हम आइडेंटिफाई कर देंगे तो उनके अधिकार बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे?
हाँ। हाँ बढ़ेंगे,
बस इतना ही खेल है और क्या है।
लेकिन लेकिन ये तो नेहरू का वक्त था।
आपको तो हम कौन सा नेहरू को पाक साफ मान रहे हैं? हम तो आपके पास सीधा 1950 से आरोप लगा रहे हैं ना।
हाँ, मैं सुन रहा था आपकी बात को, मैं उस पर आने वाला था कि जो 1950 से आप कह रहे हैं तो वो तो हिंदुस्तान का जो सबसे सेकुलर नेता हुआ था जवाहरलाल नेहरू।
जी। जी। सो कॉल्ड,
अब मैं मैं सो कॉल्ड नहीं कह रहा, आप सो कॉल्ड कह रहे हैं, हमारा आपका इसमें मतभेद हो सकता है, लेकिन आप अपने मत की बात कहेंगे तो ये तो उनका उनका पीरियड था, नेहरू का कार्यकाल था वो 1950 से।
ठीक है, मैं कहता हूं ना, मतभेद हो सकता है।
तो तो आपको लगता है कि ईसाइयों के साथ बेइंसाफी, आदिवासियों के साथ बेइंसाफी उसी दौर में शुरू हो गई थी?
ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल हुई सर। हमारे सारे मेडिकल इंस्टीट्यूशंस बंद किए, और बावन से लेकर छप्पन तक में सारे मेडिकल इंस्टीट्यूशंस को बिल्कुल ध्वस्त कर किया गया और आज भी ध्वस्त है। उसके बाद जितने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जब बड़े बड़े थे, हमारा सेंट स्टीफेंस है, फिर वेल्लोर का हॉस्पिटल है, सीएमसी लुधियाना, इनको बंद नहीं किया। पर आज भी उसको अधिग्रहित करने के पिटीशन वगैरह सुप्रीम कोर्ट में लग गई है। सरकार ने उसको अधिग्रहित करके सरकारी अस्पताल घोषित कर दिया था। तो ये हमला कोई आज का थोड़ी है।
और ये तो मैं it is in it's a fact it is in the Supreme Court.
मैं ये समझना चाहता हूँ, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी को जब आपने कहा कि भाई ये सॉफ्ट हिंदुत्व का काम आप कर रहे हो, हमारे ऊपर हमले हो रहे हैं, उनकी क्या प्रतिक्रिया थी?
उन्हें कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, बहुत शांत है, कहते नहीं मैं देखूंगा देखूंगा करके, जैसा राजनीतिक आश्वासन होता है उतना ही मिला है, हमें कहीं कुछ नहीं मिला।
लेकिन उसका असर आपको नहीं देखने मिला।
मतलब यहाँ तक कि आपको मैं एक मजाक बताता हूँ कि हमारे कोंटा में एक चर्च है, आदिवासी चर्च है, जिसको घास फूस से बनाते हैं, उसको बोला गया कि इसको जला दो, पुलिस ने बोला उसको हटाओ इनको, ईसाइयों को मारो पीटो भगाओ, तो वो उसको जला दो। गांव वालों ने मना कर दिया, कहते नहीं भैया वहाँ भगवान देवता रहता है, हम इसको नहीं जलाएंगे। तो टीआई ने खुद आकर के उसमें आग लगाई, ये हमारा आरोप है, आज टीवी पर भी है और ह्यूमन राइट्स कमीशन ने भी दिया हूँ, सब कुछ हमने किया है। और मजाक देखिए कि ह्यूमन राइट्स कमीशन ने उसका जांच अधिकारी उसी को अपॉइंट किया है जिस पर आरोप है।
अच्छा,
मतलब कल मैं चोरी करूं तो मुझको ही जज बना दो कि मैं कुर्सी में बैठ के अपने का अगेंस्ट फैसला करूं। ये मजाक हमारे छत्तीसगढ़ में हो रहा है।
तो आपका कहना यह है कि अल्पसंख्यक आयोग हो या मानवाधिकार आयोग हो, इन ये संवैधानिक जिम्मेदारी निभाने की हालत में नहीं है अभी।
हम्म हम्म, जी बिल्कुल नहीं है। और यही कंप्लेंट हमने, मतलब ऐसा नहीं कि अल्पसंख्यक आयोग तो हमारा कोई दुश्मन हो गया क्योंकि सदस्य नहीं, हम तो दसों बार जाते हैं, दसों बार एप्लीकेशन दी है वहां पे, दसों बार हमने उनको बोला कि इस पर संज्ञान लें।
हाँ। हम्म। लेकिन उनकी कोई कारगर दखल होती है कि नहीं?
नहीं, बिल्कुल नहीं होती है। मतलब हाँ मैं बोल दूंगा, फोन कर दूंगा, हमको एहसान फोन करने का एसपी को बोल दूंगा, टीआई को बोल दूंगा, पता ही नहीं चाहिए। What is my constitutional right, संवैधानिक मेरा अधिकार क्या है, वो आप क्यों उसको चालू नहीं करते हैं?
हम्म। हम्म।
वहां पे बात फिर आ जाती कि मैं मुख्यमंत्री से पूछूंगा।
अब मुझको ये बतलाइए कि जिस वजह से मैं आज आपसे बात कर रहा हूँ, कल यहाँ रायपुर से लगा हुआ, राजधानी से लगा हुआ मुख्यमंत्री का चुनाव क्षेत्र है, वहाँ पे एक ईसाई प्रार्थना सभा पे हमला हुआ।
जी जी
उसका जो वीडियो मैंने देखा और जो बहुत सी जगहों पे आया है, शायद आपने भी देखा होगा, उसमें घर के भीतर घर बंद है, उसके भीतर से लोगों को निकाला गया और पुलिस वहाँ पे ईसाई समुदाय के लोगों को ही गाड़ी में भरकर वहाँ से ले गई।
जी देखा है मैंने,
ले जाते हुए जो लोग अपने आप को हिंदू कह रहे थे, मैं नहीं पहचानता, जिन्होंने भगवा केसरिया दुपट्टा डाला हुआ था, उन लोगों में से किसी ने ईसाई को देश का गद्दार कहते हुए मारा वहाँ पे। ऐसा दिख रहा है मुझको।
ठीक है, नहीं है, फैक्ट है।
अब मुझको ये बतलाइए कि ये घटना पहली घटना नहीं है इस इलाके में, पाटन अमलेश्वर इस इलाके में पहले भी ऐसे हमले हुए हैं।
जी।
ये तो मुख्यमंत्री का अपना इलाका है।
जी।
आपने कभी सीएम से बात की क्या इस बारे में?
ऐसी हर घटना की बात करते रहेंगे तो एक साल में 400 बार हमको उनसे मिलना पड़ेगा, क्योंकि एक इतने हमले होते हैं। और जहाँ तक कि आप पाटन की बात कर रहे हैं, आज से चार साल पहले भी वहाँ पे उसी चर्च में उसी जगह पे इन्हीं लोगों ने हमला किया था।
If I am not mistaken, नहीं रमन सिंह की गवर्नमेंट नहीं थी, सेंटर में बीजेपी थी उस वक्त। तो उस पर जब हमला हुआ था तो यही आरोप लगाया था। उस वक्त कम से कम पुलिस थोड़े बहुत काम करी थी। उसके बाद आज ये फिर उस पर हमला हुआ है। और चौंकाने वाला तथ्य ये दे रहा हूँ सर आपको, and you can print it with my full responsibility, I was there, मैं वहाँ पे था उस जगह पर। वहाँ पे कांग्रेस के सारे पदाधिकारी अपनी अपनी बड़ी बड़ी गाड़ियों में थाने में प्रेजेंट थे और हमको थाने में मारा गया, हमारे पादरियों को।
ये कहाँ, ये अमलेश्वर में, अमलेश्वर थाने में ही।
ये अभी अमलेश्वर की जो बात कर रहा हूँ, अमलेश्वर का, हाँ, यहाँ पे कोई बीजेपी का नेता या बीजेपी के वो बजरंग दल बजरंग दल बोल रहे हैं, कोई बजरंग दल का नहीं था।
ये कब की बात बता रहे हैं आप?
ये परसों की बात बता रहा हूँ मैं, तीस अप्रैल की।
परसों जब ईसाइयों को मारा गया थाने में तो कांग्रेस नेता मौजूद थे।
मारा गया जे मौजूद थे, ये दावे के साथ कह रहा हूं, मेरे पास वीडियो फोटो है। और हम लोग एक सौ छप्पन तीन में और एक सौ पैंसठ में we are moving the court. हमको पुलिस पे कोई भरोसा नहीं रह गया। पुलिस को जब हमको अंदर थाने में बंद कर दो और बंद करके जब मारना पीटना चालू किया, हमने तुरंत फोन लगाया, सीएसपी को बुलाया। सीएसपी वहां से भागते दौड़ते हुए पे आए, जबकि जब बहुत वो हो गया था, सीएसपी कहता नंगा करो सालों को, मारो उसको, बंद कर दो अंदर के। ये these are the words which CSP has used.
किसके? क्रिश्चियंस के अगेंस्ट।
वो जो पांच पादरियों को अंदर इनने पकड़ के बंद करके रखा हुआ था। और हम पे आरोप क्या लगाया है कि 40 लोग कमरे में बैठ के प्रार्थना कर रहे थे। मतलब संविधान में यह हमारा अपराध है। 50 लोग अगर आए तो वो पुलिस हमको बोलती कि नहीं अब बाहर से लोग आए थे। मैंने कहा पहले संविधान पढ़ लीजिए, बाहर और अंदर क्या है इसको डिफाइन कर दीजिए। वो बोलते नहीं हमको इन्फॉर्म करना था कि यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर ना हो। मैं कहा इन्फॉर्म करते तो हमला नहीं होता। मतलब आप इस किस्म के डिफेंस ले रहे हो जो एक हास्यपद वो है। आपके पास क्यों इंफॉर्मेशन नहीं थी? आपके एलआईबी क्या कर रही है? आपका पुलिस मुश्किल से 200 गज की दूरी पे वो चर्च है और थाने दो घंटे में पहुंचा है, टू आवर्स। और हर बार वो बोलते नहीं हमको ऊपर से आदेश है। तो ये तमाशा करना बंद कर दे और हमको जितना मारना पीटना पीट ले, हम खड़े हैं। हम अपना चर्च, एक एक चर्च में दम, मेरे आज चार हजार चर्च मेरे अंडर है, सबका मैं दरवाजा खोलता हूं, जिसको आना है अंदर आए, जिसको जो प्रचार करना है करे, जिसको घर वापसी कराना करा ले, ले जाए। हमें कोई वो आपत्ति नहीं है, ना कोई लालच है, ना कोई हमें पैसा मिलता है। वो जाते हैं तो जाए। हाँ, आप हिंसा करोगे तो अब ये समाज फंडामेंटली आदिवासी ही समाज है, ये बहुत देर तक आपके आपके ये हमले बर्दाश्त नहीं करेगा।
हाँ।
तो ये आपको ऑलरेडी देखने को मिल चुका है, सरकार को चेत जाना चाहिए था। दो स्पेसिफिक घटना बता के अपनी बात समाप्त करूंगा।
हाँ।
सबसे पहला बात है, नारायण कोंडा गांव में जो 40 गांव हुए, वहां ईसाइयों को आपने बहिष्कार करने की बात करी, मारने पीटने की बात करी। 18 दिसंबर को, 18 दिसंबर, 16 दिसंबर को कि 18 दिसंबर को हम सबको मारेंगे, बात एकदम आग की तरह फैल गई और वह हर गांव में हजार हजार दो दो हजार ईसाई जा जाके जंगलों में छिप गए।
और जब उनके ऊपर हमला होने लगा तो ईसाई के बचाव में वो लोग आए हैं। ये कारण था जिसके कारण वहाँ पे ये उन लोगों ने मूवमेंट किया है सबको, और मूवमेंट करके हमारा नारायणपुर के चर्च को लगाया और तीन चर्चों को और आग लगाई है, एसपी को मारा है ताकि एक बड़ा मुद्दा बने। That was the fundamental reason.
तो ये पुलिस पे हमले की एक वजह ये भी हो सकती है, दहशत पैदा करना।
और वो इन लोगों ने खुद करी है। हमारा ईसाई समाज आज तक अभी तक हथियार उठाने में सक्षम नहीं हुआ है। हम लोगों ने सैकड़ों साल से हथियार छोड़ दिया है। अब फिर से नई ट्रेनिंग लेकर के होगा तो हम तो चाहते हैं कि शांति रहे हमारा, क्योंकि वो धर्म का एक फंडामेंटल्स है कि आपका सबसे बड़ा पाप है हत्या, और दूसरे को मारना और आक्रमण करना इज सिन. तो इसके कारण आज सिन वो नहीं हो रहा है।
एक एक चीज़ मुझको ये बतलाइए, ये जगह जगह कई जिलों में ये हुआ, बस्तर में हुआ, बस्तर के बाहर हुआ, वहाँ पे स्थानीय जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग हैं, कांग्रेस भाजपा के अलावा भी कहीं कहीं पे आम आदमी पार्टी के लोग हैं, कहीं पे कोई कम्युनिस्ट पार्टी का कोई होगा या जोगी कांग्रेस का कोई होगा, कोई आके साथ खड़ा होता है ईसाइयों के?
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। मैं आपको वीडियो भेजूंगा। और बहुत दमखम के साथ यहाँ पे बीएसपी बहुजन समाज पार्टी निकली थी, उनके बजाय निकल के गवर्नर के हाउस को घेरा था कि ईसाइयों पे हमला क्यों हो रहा है करके।
अच्छा।
और उसके बाद वहाँ पर भी वो लोग पूरा हमारा साथ दिया, कोंडा गांव में भी वो साथ दिया कि सीपीआई जो है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, वो पूरा दमखम के साथ कलेक्टर के पास खड़ी थी, क्यों प्रोटेक्शन नहीं हो रहा है करके।
हाँ। हाँ।
तो ऐसा नहीं है। और आ, ये तो आप कम्युनिस्ट पार्टी वर्ड्स की बात कर रहे हैं, जो आदि, सर्व आदिवासी समाज है, जो सबसे बड़ा संगठन है, वो दो फाड़ है आज।
हाँ। हाँ। हाँ।
उनके जो उपाध्यक्ष है, मैं उनका आपको वीडियो भेज दूंगा, उन्होंने साफ बोला है, स्टैंड लिया है कि इस किस्म से आदिवासी को मुर्गे के माफिक लड़ाया जा रहा है, कोई ईसाई से हमको कोई आपत्ति नहीं है करके।
हाँ।
ये उनका आधिकारिक बयान महासमुंद का उपाध्यक्ष है सर्व आदिवासी समाज का, और जो बस्तर का जो जगदलपुर का है, उनके वीडियो पर रिकॉर्डिंग है जिसको दबा दिया गया है।
ऐसा।
तो जब वो आदिवासी समाज ही देख रहा है कि यार ये तो शांति से रहते हैं,
जो आदिवासियों की तरफ से भानु प्रतापपुर में चुनाव लड़े और तेईस हजार से ज़्यादा वोट पाए थे, ऐसा भी नहीं कि फ्रिंज एलिमेंट हैं वो।
चले ठीक है, they are not fringe elements, you are so correct, they are not fringe elements.
हाँ हाँ, क्योंकि इतने वोट पाए, फ्रिंज एलिमेंट कोई लेटर पैड छपवा सकते हैं, तेईस हजार वोट नहीं पा सकते।
हाँ, नहीं नहीं पा सकते,
तो आप आप कह रहे हैं कि बसपा ने आपका साथ दिया, लेफ्ट पार्टीज ने साथ दिया।
पूरा डट के साथ दिया।
मुझको याद है कि वृंदा कारत वहाँ से आई थी, वो बस्तर गई थी, उन्होंने एक रिपोर्ट लंबी पेश की थी।
आई वो, वो गई थी कि
यहाँ से संजय पराते और दूसरे लोग, ये लोग गए थे सीपीएम के, वहाँ सीपीआई साथ दे रही है आपका और सर्व आदिवासी समाज आपका साथ दे रहा है।
हम्म हाँ जी, साथ नहीं दे रहा है, उनका एक सिर्फ बयान आया था।
हाँ, मान लिया, साथ देने का मतलब कोई संघर्ष या मौके पे नहीं।
हाँ, मतलब आइडियोलॉजिकल बेंट is there,
हाँ, यानी उन्होंने एक मॉरल सपोर्ट आपको कुछ हद तक दिया है, कुछ पदाधिकारियों ने ऑन रिकॉर्ड दिया है, ये है।
हाँ दिया है जी हाँ, ऑन रिकॉर्ड दिया है, ये
तो ईसाई एकदम से बिल्कुल राजनीतिक साथ के बिना अकेले बेसहारा हो गए हों, ऐसी नौबत नहीं है आज।
नहीं है।
दो बड़ी पार्टियां आप लोगों के साथ नहीं हैं, ऐसा आपका कहना है?
हम्म, जी।
लेकिन बाकी छोटी पार्टियां जो हैं इनमें से कई लोगों ने आपका साथ दिया, कुछ ने खुल के साथ दिया।
जी हाँ, जी हाँ। और जहाँ तक कि जोगी जी की पार्टी है और उनका ये अपना आप पार्टी है, ये अभी इनको ग्राउंड पे कोई कनेक्ट नहीं है, इनके पास कोई पकड़ नहीं है, दे आर जस्ट नोवेयर।
हाँ। हाँ। हाँ।
मतलब अंग्रेजी में एक वर्ड है फ्लॉटसम एंड जेटसम, जब बाढ़ आती है ना तो वो उपाल में बहते हैं, उस टाइप की ये पार्टियां हैं, तो हमको ये ज़्यादा इफेक्ट नहीं करती हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
हमको इफेक्ट करता है जो बेस से जुड़ी हुई कम्युनिस्ट पार्टी है, वो दम खम के साथ हमारे साथ खड़ी है, और जो हमारा साथ बीएसपी है वो उन लोगों ने हर वक्त हमारा साथ दिया है, और पामगढ़ में भी हमने उनका साथ दिया है।
हाँ। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। हाँ।
उनकी वोटिंग वोटिंग के पैटर्न जब जोगी जी का हमला था तो हमने बहुत पलटा है वहाँ पे, वो जय जयपुर में और ये पामगढ़ में और ये जांजगीर में, यहाँ पे हमारे बहुत चर्चेज हैं प्रभावित हैं, उनको जाकर के हमने बीएसपी की तरफ बेंड किया था, जोगी जी की तरफ बेंड नहीं किया था।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 मैं अब मैं अब एक मुद्दे पे आपकी राय और जानना चाहता हूँ। आप एक अल्पसंख्यक समुदाय को रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ, लेकिन मैं दूसरे के बारे में थोड़ा सा आपकी अंडरस्टैंडिंग समझना चाहता हूँ। मुस्लिम और हिंदू के बीच में भी छत्तीसगढ़ में जगह जगह तनाव हुए। कवर्धा में कुछ एक घटनाएं हुई, बिरनपुर में जो घटना हुई वो, इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
दो और अभी
क्योंकि एक अल्पसंख्यक समुदाय के हैं तो जाहिर है कि आप दूसरे को भी ध्यान से देखते होंगे। क्या लगता है आपको ये तनाव?
देखिए, तनाव तो मैंने सबसे पहले कहा कि ये प्रायोजित है और दोनों समुदाय क्रॉस वायर्स में हैं, वो भी है, हम लोग हैं।
जी। जी। हम्म।
हमें थोड़ा सा फ़र्क ये है कि हम उतने उग्र नहीं हैं, हम लोग इंटेलेक्चुअली काम करते हैं, वन थिंग इज़ देयर.
हम्म।
तो हमारा जो उसको रोकने का जो प्रक्रिया है वो ज़्यादा साकार है, ज़्यादा पावरफुल है।
हम्म। हम्म।
मुस्लिम समाज में जो उनका जो बुद्धिजीवी वर्ग है वो खुल के सामने नहीं आ रहा है, ये बिल्कुल।
हम्म।
और मैं संपर्क में हूँ उनके बुद्धिजीवी वर्गों से भी, मुस्लिम से भी, हमारे वो हमको बुलाते हैं, हम जाते हैं उनके कई बैठकों में मुझको बुलाया है, मैं भी उनको बुलाता हूँ।
ऐसा।
तो dialogue is there, but the fundamental understanding of the problem is different. वो एक अलग नज़रिया से देखते हैं, हम एक अलग नज़रिए से देखते हैं। उनमें कुछ ऐसे उग्र लोग हैं जो सोचते हैं कि नहीं हम तो कर लेंगे, पर हिंसा और वायलेंस ने कभी जीत नहीं दिलाई है।
हम्म।
इट इज़ ओनली शांति, पीस एंड इंटेलेक्ट। जब तक आप इंटेलेक्चुअली उस प्रॉब्लम को हैमर आउट नहीं करेंगे, आप उसका समाधान नहीं ढूंढ सकते।
हम्म।
ये हमारा मानना है, ये मेरी कम्युनिटी मानती है और बड़े दमखम के साथ ये मैं कहता हूँ कि हम शांति का रास्ता अपना करके और जितना इंटेलेक्ट हमारे पास अवेलेबल है, इंटेलेक्ट से मेरा मतलब ये बहुत ज़्यादा नंबर बोलना होशियारी नहीं, मतलब जितनी अवेयरनेस हम में है, and that awareness not only in Chhattisgarh, not only in India but international levels पे भी ये जो हम लोग अभी सतर्कता अभियान चलाते हैं, इससे बहुत बड़ा प्रेशर बनता है।
हम्म। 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 हाँ। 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 हम्म।
तो हम लोग इस किस्म का प्रेशर यूज करके हम अपने आप को बचाएंगे।
ये मुस्लिमों से आपकी जो बातचीत होती है उसमें क्या आपने उनको सलाह दी है, जो नौबत है इस नौबत में और आपको क्या लगता है इस नौबत के लिए कौन सी वजह हैं इसके पीछे?
सर देखिए, हम लोग ऑलरेडी साथ में हैं, एक बात। अब मैंने जैसे पहले कहा हमारा नज़रिया फ़र्क है, मतलब अब उस प्रॉब्लम को अप्रोच करने का, अटैक करने का अलग अलग तरीका है, उनका एक अलग तरीका, हमारा एक तरीका, but we are all on the same platform, ये है।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
अच्छा, फिर उनके समाज का डायनामिक्स क्या है ये मैं जानता नहीं, तो मैं उस स्थिति में नहीं हूँ कि कोई किस्म से सलाह दूँ या सलाह मशवरा करूँ, वो तो उनको करना है।
हम्म। हम्म।
तो आप तो और चौंक जाएंगे, अभी ओबीसी का एक बड़ा वर्ग, बड़ा तो मुंह से निकल गया, बड़ा तो नहीं पर हाँ एक छोटा वर्ग टूट के हमसे बिल्कुल संपर्क में रात दिन कर रहा है कि आज हम भी त्रस्त हैं ये कांग्रेस और उससे, तो we are also in dialogue with the OBC.
हम्म। हाँ। ऐसा?
तो ठीक है, हमको इस बार नहीं मिलेगी,
नहीं, ये ये डायलॉग पॉलिटिकल डायलॉग है कि ये?
नहीं सामाजिक डायलॉग है। उस समाज के लोग हमारे समाज से मिलते हैं और वो बात कर रहे हैं कि आज हमारा समाज उपेक्षित है।
हाँ। ये ईसाई बनने को लेकर नहीं है ये।
नहीं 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 नहीं, ये ईसाई बनने को लेकर के हमसे, वो तो एक अलग वर्ग है जो सब खास तौर से साहू समाज में जो काम करते हैं और चंद्रकर में, उनको तो बहुत ज़्यादा हमसे ग्रीवियंस है कि बहुत साधु साहू लोग क्रिश्चियंस बन गए, सो दे आर ऑलरेडी.
हाँ, मैं यानी हाँ। हाँ। हाँ।
तो वो, वो साहू समाज में से भी कुछ लोग हैं जो कह रहे हैं कि नहीं ये सब फालतू बात है, मेन थिंग है कि हमारे हमको अपने अधिकार नहीं मिल रहे हैं।
हम्म। तो ये ये आपको एक अलग राजनीतिक ध्रुवीकरण दिख रहा है जिसमें ईसाइयों के साथ में ओबीसी के कुछ लोग भी मिल सकते हैं।
दिख ही रहा है। मैं तो कह रहा हूं अगर सिर्फ एक परसेंट ओबीसी आ जाए तो भी क्या कौन से नुकसान है।
हाँ।
और सर एक चाइना की कहावत है, a journey of thousand miles begins with one step.
हाँ। हाँ।
आज हम वो कदम उठा रहे हैं।
हम्म।
अब हमारी पार्टी बने नहीं बने, हम जीते हारे क्या हो, पर ध्रुवीकरण तो होगा।
हम्म।
ये बिल्कुल मैं आश्वासन देके जा रहा हूं आपके चैनल पे।
ऐसा। मैं मैं अब एक चीज़ को समझना चाह रहा हूँ, एक बड़ा पॉपुलिस्ट सवाल है ये, जो लोगों के मन में उठ रहा होगा, जो इसको देखेंगे, इसलिए उसको पूछना जरूरी है।
जी।
ये जिस ध्रुवीकरण की बात कर रहे हैं, इससे ज़्यादा नुकसान इन दोनों बड़ी पार्टियों में से किसका होगा?
मैं तो उतना सेफोलॉजिस्ट नहीं हूँ सर, और उतने ज़्यादा ग्राउंड पे मैं उसका नहीं, मेरे पास वो है।
नहीं, लेकिन देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये पिछले चार साल में जितनी घटनाएं यहाँ ईसाई विरोधी हुई है, हिंसा जितनी हुई है, वो डॉक्यूमेंटेड है।
हम्म, हम्म, जी।
लेकिन ईसाइयों के बारे में, मुस्लिमों के बारे में आमतौर पे माना जाता है कि वो कितना भी नाराज हों, घूम फिर के वोट तो वो कांग्रेस को देते हैं।
हाँ, बस यही भ्रम तोड़ने के लिए आज हम हैं। आज जो हम कदम उठा रहे हैं यही भ्रम तोड़ने के लिए हैं कि अब हम अपने पाँव पे खड़े होकर अपना काम करेंगे।
ऐसा।
हमारा है बहुत क्लियर अंडरस्टैंडिंग है sir,
You are not to be taken for granted any more.
granted one, and secondly जो हमारा जो पावर है, we I am talking only on behalf of the Christian community.
Hmm. हाँ।
Christian community का हम 12 लाख हैं, आज 5-6 लाख को तो हम लेके आएंगे, ये तो तय है।
हम्म।
और आपको हमारी ताकत पहचाननी पड़ेगी और हमारी बात सुननी पड़ेगी।
हम्म।
अब हमको लात मार के आप नहीं निकाल सकते, चाहे वो बीजेपी हो कांग्रेस हो, हमारा विधायक आए नहीं आए, क्या आए, कौन कहाँ खड़ा हो रहा है, ये सारे गणित डायनामिक्स।
हम्म। यानी बात सुननी पड़ेगी, ये कोई बेनिफिट निकालने के लिए नहीं है, ये इंसाफ के लिए है, बात सुननी पड़ेगी।
बिल्कुल सही कहा।
आज ईसाई समाज भूखा है, जो मैंने वो, वो कवासी लखमा की सभा में भी वही बोला था, वहाँ पे करीब दस हज़ार ईसाई थे कवासी लखमा।
हम्म।
मैंने कहा ईसाई समाज आपके ये चोचले नहीं चाहिए कि आपने पाँच हज़ार दे दिया, तीन लाख दे दिया, कंबल दे दिया, वी डोंट वांट, हमको सम्मान चाहिए और इंसाफ चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
आप इंसाफ दे सकते हो तो हमसे बात करो, और मान सम्मान दे सकते हो तो हमसे बात करो, और नहीं तो रहने दो, आप अपनी जगह हम अपनी जगह।
हम्म। हम्म। आप जिस राजनीतिक ध्रुवीकरण की बात कर रहे हैं, इसमें चर्च का भी कोई रोल रहेगा क्या?
आज चर्च का तो रोल रहता है, इसे कभी नकारा नहीं जा सकता है।
रहता है।
और ख़ास तौर से चर्च का रोल ऐसा रहता है कि मतलब which is against the Indian constitution, उस धर्म को, हमारे अपने धर्म को यूज़ करके पॉलिटिकल बेनिफिट में लाने की कोशिश की जाती है।
हम्म। हाँ।
ये it is a known fact.
हम्म।
तो हमारे बिशप्स को, आर्क बिशप्स को, हमारे बड़े चर्चों के पास्टर्स को, ये सब उनको पकड़ेंगे, बोलेंगे, चटाई देंगे, कुर्सी देंगे, तो ये तो सदा रीत चली आई, कोई नई चीज़ नहीं है।
हम्म।
तो दैट ऑल. अब जिस किस्म से हमले हुए हैं, जिस किस्म से प्रताड़ित हुए हैं, तो सर एक बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ आपको, हम आम आदमी जो रोज कमाता है, अगर किसी का सिर फूटते खून देखेगा वो खुश कभी नहीं होगा, चाहे हमारी धार्मिकता कितने ही विपरीत हो।
हम्म। हाँ। हम्म।
वो कुछ ही एक ऐसे लोग हैं, सैडेस्ट लोग, जो किसी का सिर फूटता है, गला कटता है तो बड़ी ताली बजाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो हैं कितने?
हम्म।
बहुत मिनिस्क्यूल में है। और जो बड़ी हाँ इफेक्टिव नहीं हुए हैं सर, ये हम लोग के इसलिए हुए, इफेक्टिव दिख रहा है हमको।
वो फ्रिंज एलिमेंट हैं, लेकिन वो आज इफेक्टिव हो गए हैं। नहीं हुए हैं। हम्म।
आज मीडिया पूरा उधर है, आज कोई मीडिया हाउस में हमारी आवाज़ नहीं है, हम कहीं कुछ नहीं बोल सकते हैं, कोई हमारी विज्ञप्ति नहीं छापता, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाओ तो दो नहीं आते हैं, तो we have got nothing left.
हम्म।
और ये जो है कि जब मार पड़ जाती है तो हिंदुस्तानी का एक मतलब चरित्र ही यही है कि जो मार खाता है उसकी तरफ सिंपैथाइज सिंपैथी बढ़ती है।
हम्म। हाँ।
कोई भी आप लड़ाई देखिए, कितनी किसी की गलती, जो मार खा गया, अरे वो खबर मारा था सर, वो कैसे, अरे अरे छोड़ छोड़, वो दाई लोग आ जाएंगे, अरे छोड़ ये खबर मारा था।
हम्म।
वही हालात समाज के साथ हमारा हो रहा है।
हम्म।
आज सिंपैथी ये लोग हमको दे रहे हैं, कांग्रेस वाले, जो आम पब्लिक की जो सिंपैथी है, इतना वो मत सोचे हमारे।
हम्म। हम्म। मैं अब मैं अब एक चीज़ को और समझना चाह रहा हूँ ज़रा, जो राजनीतिक ध्रुवीकरण आप बोल रहे हैं, ये बस्तर के इलाके में भी हो सकता है कि सरगुजा के इलाके तक सीमित रहेगा, जो कि पहले क्रिश्चियन बना है वो इलाका?
हम्म। जी। आज की तारीख में सर ये जो ध्रुवीकरण है फंडामेंटली, क्योंकि we have worked very hard in the in the Bastar area क्षेत्र में, और अब वहाँ के सरगुजा के सात सीटों में, और वहाँ पे ऐसी ऐसी भी सीट है, रायगढ़ में है, सरगुजा से वो क्या नाम है लगी हुई नीचे की जो सीट है, वहाँ पे seventy percent eighty percent Christian voting होती है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप क्या सोचते हैं इतनी मार खाने के बाद, ये करने के बाद वो बीजेपी या कांग्रेस को वोट जाएंगे?
बस्तर में कितनी सीटें हैं ऐसी?
अभी तो जो हम लोग इफेक्ट कर रहे हैं वहाँ पे करीब सात सीट्स को आइडेंटिफाई किया जिसमें थर्टी परसेंट के आसपास है।
सात वहाँ और सात इधर। ये च...
हाँ, नहीं सात यहाँ तीन हैं जिनके पास मैक्सिमम इस किस्म का वो है, बाकी तो फिर वो साम दाम दंड भेद में प्रभावित हो ही जाएंगे, पर हमारे पास कुछ कोर स्ट्रेंथ भी है।
हाँ। ठीक। हम्म।
We have got some core strength strength जो हमारे पास है, जो कितनी पैसा दे दो, जितनी मार दो, कहीं कुछ नहीं जाने वाले हैं।
hmm. हम्म।
तो वो जो है करीब हमारे सात सीट वहाँ की हम देख रहे हैं और उसमें करीब थर्टी परसेंट हमारा है और बाकियों को हमने कितना प्रभावित कर लिया, कितनी सिंपैथी गेन कर ली, that depends upon the time.
अब अरुण जी एक सवाल आखिरी, बहुत दिलचस्प आपसे बातचीत चल रही है।
जी।
एक आखिरी सवाल मेरे मन में उत्सुकता यह है कि बस्तर का इलाका जहाँ पे इतना संघर्ष हो रहा है, खून बह रहा है, उस इलाके में नक्सलियों का भी असर है कहीं कहीं, या तो सीधा नक्सल प्रभावित न भी हो, बस्तर में तो हैं वो, उनका क्या रुख है इस मामले में?
जी। सर, हम ना नक्सल को आज तक देखा, ना आज तक जाना, ना हम कुछ जानते हैं, ना महसूस करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम आराम से जंगलों में घूमते हैं, जाते हैं, बात करते हैं।
हम्म।
हमने तो आज तक नहीं देखा कि नक्सल कौन होता है, क्या होता है।
नहीं, किसी से पता लगा हो आपको कि उनका क्या रुख है, वो क्या सोचते हैं, क्या करते हैं?
सर, हमें क्या ज़रूरत पड़ी है सर? कौन क्या सोच रहा है, क्या कर रहा है? मुझको तो अपने चर्च और वो जो गरीब लोग हैं उनको बचाना है, उनको संवैधानिक अधिकार दिलवाने हैं।
हम्म।
यहाँ पे हमारा फुल स्टॉप लग जाता है।
हम्म। हम्म।
हमारा कोई धर्म से मतलब नहीं है।
हम्म।
आज उनको आप कुचल नहीं सकते, उनके पास भी संविधान
तो जितने चर्च जले हैं, जितने घर जले हैं या उजड़े हैं, वो बसे नहीं हैं वापस अभी?
नहीं, बिल्कुल नहीं बसे हैं, एक नहीं। हम लोग अपने पैसे इकट्ठा कर ट्यूबवेल करवा रहे हैं ताकि उनको पीने का पानी इस गर्मी में रहे। पांच पांच गांव के बीच में एक एक ट्यूबवेल करवा रहे हैं।
यानी सरकारी और सार्वजनिक ट्यूबवेल से पानी नहीं मिल रहा है, इसलिए आप लोग निजी वहां करवा रहे हैं।
नहीं ले रहे हैं, करवा रहे हैं। उस पर भी आपत्ति हो रही है, उस पर भी भीड़ बना के आते हैं, कहते हैं ये आदिवासी जमीन है, इस पे ईसाइयों को कैसे पानी दोगे करके। और सरकार मुंह चुप बैठी है। कलेक्टर को हमने रिप्रेजेंट कर चुके हैं, पुलिस को पचास सौ एप्लीकेशन देखे हैं, they never come never bother. वो पीड़ादायक है, वो लोग आके रोक रहे हैं, वो तो निपट लेंगे, वो अलग बात है। ये जो इनके नपुंसकता है, जो इस किस्म से चुपचाप बैठे हुए, they are not concern at all, ये बहुत बड़ा सैलाब लाएगा। They are not performing the constitutional duties. देखिए सर, तकदीर बदलती है, वक्त बदलता है, ठीक है, आज हम पाँव के नीचे हैं इनके, हर रोज नहीं रहेंगे। और जो पीड़ा हमने आज सही है उसका तो जवाब मांगेंगे, वो मांगेंगे, आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों या सौ साल में, पर मांगेंगे जरूर।
एक बात बतलाइए मुझको, ये फिर मेरा सवाल नहीं है, मुझको लग रहा है लोगों के मन में उठेगा ये सवाल, इसलिए पूछना मेरी जिम्मेदारी है।
जी
आप जो इतना बड़ा बोल रहे हैं ध्रुवीकरण को लेके और दोनों पार्टियों से नाराजगी को लेके, इन सब को लेके, क्या इसके पीछे आपकी कोई ऐसी निजी महत्वाकांक्षा है जिसके पूरा करने के लिए आप ऐसा बोल रहे हैं?
सर, निजी महत्वाकांक्षा को त्याग करके इस प्रेम के घर में सिर रखें, जो है ना, सिर कटाओ तो राखो घर में पाऊँ, वो हम वो हैं। ये हमको ना कोई चीज़ दे सकते हैं, ना हमें कोई चीज़ चाहिए। हमको जो शांति है वो है। दो रोटी एक अदानी भी खाता है, दो रोटी मैं भी खाता हूँ, मैं भी चैन की नींद सोता हूँ, वो भी नींद सोता है। तो हमारे ये धन तो कोई महत्व रखता ही नहीं है, हमारे धर्म में भी नहीं है कि आपको धन के पीछे भागना है। तो I am satisfying all the requirements of my religion. मुझको ना इनका पद चाहिए, ना पदवी चाहिए, ना कुछ इनका पैसा चाहिए। बहुत शांतिपूर्ण जीवन है। और ऐसे मेरे साथ जितने जुड़े हैं आप उनको पैसे से खरीद के देख लीजिए। चार हजार चर्च है, किसी को भी आप पैसे से बोलो, पैसे से दे के पन्नालाल के अगेंस्ट काम कर दे या उसके काम कर दे, वो वहीं समझ जा, आ जाएगा। So this is the situation. वो हम लोग वी आर, हम लोग न्याय मांग रहे हैं, सम्मान मांग रहे हैं और कुछ नहीं मांग रहे हैं। और ये तो लेके रहेंगे, संविधान में हमारा अधिकार है।
मेरी मेरी पूरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, ईसाई समुदाय के साथ है, और मैं चाहता हूं कि उनको तमाम जायज़ और संवैधानिक हक मिले और सरकार अपनी संवैधानिक जिम्मेदारी पूरी करे, ये भी मेरी उम्मीद है सरकार से।
बहुत धन्यवाद। बस बस उतना ही चाहता हूँ।
और आपका जो तजुर्बा है, आपने खुद ने कहा है, तो मेरे लिए उस पर टिप्पणी कोई करना यहाँ ज़रूरी नहीं है। आज की ये बातचीत जो है, जितना मैंने सोचा था उससे कई गुना अधिक दिलचस्प और आंखें खोलने वाली निकली। मैं कई बातों को सुनकर बिल्कुल बिल्कुल स्तब्ध हूँ, लेकिन खैर ये अरूण पन्नालाल जी के अपने मन की तकलीफ़ है, उनका देखा हुआ अपने समाज का हाल है। आप खुद अपने नतीजे निकालिए इस बातचीत को सुनकर। मैं कोई अपनी टिप्पणी करके आपको प्रभावित करना नहीं चाहता। हम आने वाले दिनों में आपसे फिर किसी इंटरव्यू के लिए, फिर ऐसी बातचीत के लिए दोबारा फिर आपके सामने रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। और एक छोटी सी बात चलते चलते, और आपको अगर हमारी कोशिशें अच्छी लगती है तो यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बस इतना ही, उसकी कोई फीस नहीं है।